हेलो फ्रेंड्स, वैसे तो ये ट्विन फ्लेम करंट एनर्जी है, बट ये खास करके गाइडेंस है Divine फेमिनिन के लिए कि Divine मैस्कुलिन की एग्जैक्ट एनर्जी क्या है। ओके, उनके लिए ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है जो रियल ट्विन फ्लेम्स है या जो रियल Divine फेमिनिन्स है। और ये एक ड्रीम चैनलिंग है, आप जानते हो ट्विन फ्लेम्स की ड्रीम चैनलिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है, ना कि ये टैरो रीडिंग है ना और कुछ है। जब भी यूनिवर्स को लगता है कि आपको कुछ स्पेशल मैसेज या कुछ जानना बहुत ज़रूरी है, तब यूनिवर्स आपको जो है ट्विन फ्लेम्स को अवेकनिंग के बाद या अवेकनिंग के पहले भी जो है ड्रीम के थ्रू मैसेजिंग करना शुरू कर देता है, हिंट देना शुरू करता है, आपको इंट्यूशन बढ़ाना स्टार्ट करता है कि क्या होने वाला है या क्या चल रहा है, उसके लिए आपके अंदर अवेयरनेस बढ़ाता है। तो मैं बताती हूँ, तो ड्रीम बताती हूँ <laughs> दोस्तों, मैंने आज जो ड्रीम देखा वो जो एनर्जी इतनी भयानक है, तो प्लीज़ जो ज़रूरत है सीरियस होने की भी और शौक में भी मत जाइए, बट रियलिटी जानना आवश्यक है। ओके, आप ब्लाइंडली किसी को एनर्जी दे रहे हो, ब्लाइंडली किसी को Divine पार्टनर समझ के फॉलो कर रहे हो, आपको पता है कि आपको तो स्पिरिचुअल जर्नी कंप्लीट करनी है, मेरे लिए तो कोई ऑप्शन ही नहीं है, आपके लिए ऑप्शन है गॉड, आपके लिए बहुत बड़ा ऑप्शन है। ओके, सबसे पहले भी वो थे और सबसे बाद भी वो है और हमेशा वो है। ओके, Divine मैस्कुलाइन इस वक्त जो है आप दोनों के बीच में सोसाइटी में कितना गैप है। ओके, मानो आप अगर ब्यूटीफुल नहीं हो, ओके, तो वो उस चीज़ पर फोकस कर रहे हैं कि you are not beautiful, okay, you are not beautiful. अगर आप बीमार रहते हो, साफ़ सुथरे नहीं रहते, जैसे मैं रह रही हूँ, ओके, तो मतलब मेरी मजबूरी है कि मेरा ख्याल रखने वाला कोई नहीं है। और मेरे पपीज़ ने मुझे बहुत परेशान कर दिया यार, मतलब मैं क्या बताऊँ, मेरी नींद भी नहीं हो पा रही। हाँ, एक चीज़ के लिए मुझे माफ़ कर देना, बहुत टाइम बाद मुझे ये ऑब्ज़र्व हुआ है, ओके, इतनी जल्दी मुझे समझ में नहीं आया। बहुत टाइम बाद मुझे ये समझ में आया कि जितने ट्विन फ्लेम्स से रिलेटेड Divine फेमिनिन्स के चैनल है उसमें से तो 99% फॉल्स है। ओके, जो वैम्पायर से एनर्जी चुराना चाहते हैं पैसों के लिए है, वो इस चीज़ में उतरे हुए हैं और वो किसी भी लेवल पे जाके जो है इमोशनली आपको रियूनियन के लिए हो या इतनी नॉलेजफुल बातें आपको बताई जाएगी कि आपको लगेगा कि बस यही सब कुछ है, परमात्मा है, इससे बड़ा ज्ञान तो हमको कोई दे ही नहीं सकता। और Divine फेमिनिन की जो लॉजिकल नहीं होती है वो आपको ऐसी ही दिखेगी, <laughs> उसका चैनल का ग्रोथ नहीं दिखेगा आपको। ओके, होगा ग्रोथ तो भी उसमें बहुत सारे ऑब्स्टेकल, बहुत सारे ब्लैक मैजिक, मतलब परेशानियों से भरी रहेगी, उसको कहीं से भी आगे नहीं बढ़ा दिया जाएगा। तो <clears throat> क्या बता रहे थे यार, लगता है निगेटिव एनर्जी ने हैक कर दिया माइंड को। ये ऐसा होता है कि आप कुछ इम्पोर्टेंट बताने जा रहे हो तो माइंड हैक हो जाता है, लॉक हो जाता है। हाँ, मैं ये बता रही थी कि भाई जो डीएफ होती है डेफिनेटली सिंपल होती है दोस्तों। ज़्यादातर डीएफ सिंपल ही होती है, भले समटाइम्स वो वृषभ राशि में हो या वृषभ राशि की लेडीज़ होती है जिनको मेकअप वगैरह करने का बड़ा शौक होता है, लेकिन मैंने वो भी ऑब्ज़र्व किया है वृषभ राशि की डीएफ भी स्टार्टिंग में ज़रूर वो इंटरेस्टेड होती है, बट एट लास्ट जाके वो जो है पूरी तरीके से उस चीज़ पे फोकस नहीं हो पाती। उस उनकी कुंडली में भी कुछ ऐसे जैसे कि होते ही है Divine फेमिनिन की प्लानिटरी पोजीशन के हाई स्पिरिचुअल प्लैनेट्स होने की वजह से ऑटोमेटिकली उनका ध्यान स्पिरिचुअलिटी की तरफ जाता है। वो किसी को आकर्षित नहीं करना चाहती, वो जानती है कि उनकी प्योरिटी उनके लिए इम्पोर्टेंट है, बाहरी दिखावे से किसी को आकर्षित नहीं करना चाहती। ओके, और जो स्पिरिचुअलिटी ऐसा कॉम्बिनेशन है जो जिनकी मतलब जिनकी एक स्टेज आ जाती है उसके बाद वो बाहरी चीज़ों के लिए उतना आकर्षित नहीं रह पाते, ओके, नहीं रह पाते, वो उस चीज़ को न्याय नहीं दे पाते। तो ये हो सकता है कि जहाँ पे मैं देखती हूँ कि भाई बहुत जगह पे जैसे गुजरात हो, I don't know, okay, Madhya Pradesh हो, राजस्थान हो, पता नहीं, वहाँ की लेडीज़ मांग में सिंदूर भरना, कंपलसरी लिपस्टिक लगाना, मैं क्योंकि मैं काशी वगैरह गई थी वहाँ पे मैंने देखा कि लेडीज़ तो रोज़ ही यहाँ पे लिपस्टिक लगाती है। तो तो वो चीज़ मैंने देखा, जैसे मुस्लिम कम्युनिटी में भी वो हमेशा अपने चेहरे पे जो है मुल्तानी मिट्टी या कुछ ऐसा करते रहते हैं। तो कुछ कम्युनिटी इफ़ेक्ट ज़रूर हो सकता है कि उस कम्युनिटी में रहकर उनको लगता है कि भाई ये तो लाज़मी है, स्वाभाविक है, इतना तो करना ही चाहिए, तो वो ज़रूर थोड़ा बहुत इफ़ेक्ट हो सकता है। आप देख सकते हो कि अंजू भी पहले कैसे गई थी, अब उसका रहन सहन लिपस्टिक लगा के आई, काजल लगा के आई, ओके, मेकअप करके आई। मतलब ये लोग जो है कुछ कम्युनिटीज़ ऐसी होती है कि स्पेशली मुस्लिम कम्युनिटी में मैंने देखा है कि गोरी ही गोरी चिट्टी ही लगेंगी लड़कियाँ, क्योंकि वो उतना खुद को कल्चर है उनका, ओके, उनमें वो कॉमन चीज़ है। जैसे मैं सिख कम्युनिटी में भी देखती हूँ, जब मैं गुरुद्वारे जाती हूँ, भड़काऊ चीज़ें जो होती है, डार्क लिपस्टिक या जो भी हो ओके तो उस तरह से देखा है, बंगाली में भी देखा है, एक शार्पनेस उनके अंदर होता है, लिपस्टिक लगाते हैं, बिंदी लगाते हैं, कुछ ना कुछ होता है तो वो इफ़ेक्ट ज़रूर हो सकता है बट जनरली अंदर से वो बहुत ही सिंपल होती है। कुछ किसी भी फिज़िकल एक्टिविटी से मानो गला थोड़ा मैंने बड़ा पहन लिया, नेक मेरे चेस्ट दिख रहे हैं, बॉल्स <laughs> दिख रहे हैं ओके इस तरह से और मैं दूसरों को आकर्षित करूँ, ये ये शायद डीएफ को पसंद ना आए ओके हो सकता है कि आगे जाके उसको ऐसा लगे कि ये तो चीज़ कॉमन है, अब करने में कोई हर्ज नहीं है क्योंकि ये बहुत ही कॉमन है ओके दैट्स ओके ये भी हो सकता है बट किसी भी तरह से अगर लोग उनकी तरफ अट्रैक्ट हो, if she is not comfortable to do this तो वो नहीं करेगी ऐसा ओके वो नहीं करेगी। अगर वो किसी फिल्म इंडस्ट्री में होगी, वहाँ पे होगी जहाँ पे ये प्रायोरिटी हो, जहाँ पे इम्पोर्टेंस हो, तो डेफिनेटली वो ऐसा करेगी। बट इन जनरल मैंने जितनी भी Divine फेमिनाइंस को अपनी पर्सनल लाइफ में ऑब्जर्व किया है, मैंने पाया है कि वो काफ़ी सिंपल है ओके बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। इससे एकदम उल्टा उनसे जलने वाली लेडीज़ जो है काफ़ी काफ़ी मतलब फिज़िकली लोगों को अट्रैक्ट करना चाहती है ओके she wants to be आहा मैं ब्यूटीफुल हूँ, चार छः मच्छर मेरे पीछे तो कुआं वां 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 करके घूमनी चाहिए, वरना तो मैं ब्यूटीफुल साबित होंगी ही नहीं। और यहाँ पे डीएफ जो सिंपल होती है उसको बेवकूफ़ समझा जाता है कि ये तो कुछ है ही नहीं ओके कई कई बार तो ऐसा होता है कि मानो आप कार्मिक रिलेशनशिप में हो तो डीएफ इतनी सिंपल रहती है <laughs> उससे जलने वाली लेडीज़ काफ़ी मेकअप वेकअप करके उनके कार्मिक्स को पटा भी लेंगी। तो डीएफ ये अपना नेचर नहीं बदल सकती। हो सकता है अगर डीएफ मैरिड हो जाए, फिर वो अपने पार्टनर मतलब वो मैजिक चल जाए, वो उस वाइब्स में आ जाए कि भाई अब बहुत ही कॉमन है मेकअप करना या ऐसे कपड़े पहनना या जो भी हो वो करना ओके वो बहुत ही लाजमी है, स्वाभाविक है, तो शायद डीएफ उसको करे। पर डीएफ का मन कभी भी उसी चीज़ों में नहीं रहता कि जैसे बाकी लेडीज़ में देखती हूँ उनका सिर्फ उसी चीज़ में मन लगा रहता है, उससे ऊपर उठ ही नहीं पाते। तो Divine मैस्कुलाइन इस वक्त आपको हर चीज़ से ऑब्जर्व कर रहे हो कि फिज़िकली, सोशली, अकाउंटेबली, मतलब आपका अकाउंट क्या है, बैलेंस क्या है, उनका अकाउंट क्या है, आप किस पोजीशन पे हो, वो किस पोजीशन पे है ओके। अगर आप जैसी चीज़ ओके, मैं चीज़ कहूँगी यहाँ पे क्योंकि जो वाइब्स मैंने डिटेक्ट की है वहाँ पे आपके लिए ना कोई रिस्पेक्ट था, ना कोई रिश्ता था, ना कोई लव था, ना कोई केयर थी, कुछ भी नहीं था ओके आप चीज़ ही थे उनके लिए।
मतलब ये मेरे लिए एक शर्मिंदगी की चीज़ है जिससे मुझे दूर फेंकना है। इसको जो एक बोलते हैं ना, पुराने लोग बोलते थे कि चप्पल जो होती है ना, उसको अपनी जगह पे ही रहना चाहिए, उसको घर के अंदर बिस्तर पे नहीं लाते हैं उस तरह से। जबकि वो चप्पल का इम्पोर्टेंस भी जानते हैं कि चप्पल उनको जो है मई मंथ में लगने वाले ज़मीन के चटकों से बचाती है, तो चप्पल छोड़ भी नहीं सकते और चप्पल के साथ रह भी नहीं सकते। उस तरह से Divine मैस्कुलाइन आपको समझते हैं। अपनी रियल सेल्फ को, भले वो अगर कहीं से उन्होंने आपको थोड़ा सा इम्पोर्टेंस दे दिया, प्यार दे दिया, तो वो अभी उस चीज़ में नहीं है, वो चीज़ कब की डिस्ट्रॉय हो गई उनके लिए। अभी उनका ऐसा है कि भाई इसको मैंने बहुत सर पे चढ़ा के रखा है, ये जो है मैंने इसको इतना इम्पोर्टेंस दिया कैसे, मैं जो एक एम्पावरमेंट की एनर्जी में हूँ और मैंने इसको इतना इम्पोर्टेंस मैं दे दिया कैसे, तो मैं फट से जाग रहा हूँ, जागृत हो रहा हूँ। स्पेशली सोसाइटी का डर ज़्यादा है। ओके, जो बीच में मैंने एक ड्रीम चैनलिंग की थी कि Divine मैस्कुलाइन को लग रहा है कि भाई ये जो है अगर ये मुझे टच करेगी, छुएगी, मेरे साथ रहेगी या जो भी है, ओके, मैं इसके साथ टाइम स्पेंड करूँगा तो कोई ना कोई देखेगा, और वो जो उसको डांट रहा है कि कोई देखेगा तो क्या समझेगा, मतलब उसको परवाह सिर्फ है सोसाइटी की, ओके, वो आपको वो छोड़ेगा भी नहीं, ओके। बीच में एक सिचुएशन ऐसा भी आया था जब डीएफ ने उनको सोल लेवल पे बोल दिया था कि now I am going, मैं जा रही हूँ। तब आपने इस पावर को महसूस किया होगा कि एक एम्परर कितनी पावर लगा सकता है, अपनी पूरी सेना लगा सकता है, अपनी पावर लगा सकता है, जबकि बाहर से कुछ नहीं दिख रहा, ओके। ये तो कॉमन इंसान कभी ये चीज़ समझ नहीं पाएगा, लेकिन मैं जो बोल रही हूँ एक Divine फेमिनाइन ज़रूर समझ सकती है। उन्होंने पूरी अपनी पावर लगा दी कि जब तक मतलब आपके हाथ को इस लेवल पे, वाइब्रेशन लेवल पे इस तरह से सोल को पकड़ के रखा कि जाओगी कैसे, ओके, जाओगी कैसे। तो कहीं ना कहीं डीएफ को बोलना पड़ा कि मेरा हाथ दुख रहा है, मैं नहीं जाऊंगी, मुझे छोड़ दो, ओके, मैं नहीं जाऊंगी, मैं मैं सरेंडर कर चुकी हूँ, मेरे अंदर अब भागने की शक्ति नहीं है, बट मेरा जो हाथ दुख रहा है पहले वो छोड़ दो, ओके, इस तरह से। तो डीएफ को वाइब्रेशन लेवल पे हार माननी पड़ी जब Divine मैस्कुलाइन की उस एनर्जी को फोर्सफुली उन्होंने महसूस किया कि ये मुझे जाने नहीं देगा, ओके, ये जाने भी नहीं देगा। उसके बाद डीएफ को लगा चलो ये लाइन पे आ गया, ओके, चलो ये लाइन पे आ गया, बट तुरंत उसके इफ़ेक्ट दिखने लगे कि Divine मैस्कुलाइन को उस चीज़ का एहसास नहीं है कि कोई भी चीज़ जो है मिल गई, अब।
अब जो है उनको महसूस हो रहा है कि ये तो मतलब यार इसमें ऐसा मैंने क्या देख लिया कि मेरी जो कार्मिक है वो तो इतनी ब्यूटीफुल है, मेकअप करती है, पता नहीं क्या क्या करती है, आधे बॉल्स दिखाकर घूमती है, आर पार बनियन जैसे टॉप पहनती है, ओके, और वो सारे डीपी जो है व्हाट्सएप पे लगाती है, जिससे जो है दिल बहला रहता है Divine मैस्कुलिन का भी, Divine मैस्कुलिन के सर्वेंट्स का भी, आसपास के लोगों का भी। लेकिन ज़बान ऐसे, ये कार्मिक्स जो होते हैं नार्सिसिस्ट, ज़बान ऐसे रखते हो कभी भी अपनी रियलिटी को शो नहीं करते, ओके, वो पर्सनालिटी को बहुत ही बैलेंस दिखाते हैं लोगों के सामने कि वो कुछ भी हरकतें <laughs> करेंगे लेकिन ज़बान इतनी मीठी रखेंगे कि कोई भी उनकी रिस्पेक्ट करेगा। लेकिन जो इनका पारदर्शक कहे, पारदर्शक तो नहीं कह सकते, जो एक आकर्षित करने वाली इमेज ये बना कर रखते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी मैंस, ओके, काफ़ी मैंस आप देखोगे कि इनका फेसबुक होगा, इनका कुछ भी होगा, इनके पीछे बने रहेंगे जैसे फौज बनी रहती है, ओके, फौज बनी रहती है, और उनको बड़ा आनंद होगा इसको बार बार एक्सेप्ट करेंगे। दस अकाउंट बनाएंगे, दस अकाउंट में कुछ कुत्ते तो लाल टपकाने वाले ऐसे होंगे जो दो दो अकाउंट बना के इनसे चिपके रहेंगे। तो मतलब ये है the V I P position, the V I P style, इसको बोलते हैं respect. This is the respect, okay, this is the society image. और ये डीएफ क्या है, ना इसको बातें करने का स्टाइल पता है, ना इसको रहने का पता है, ना सोसाइटी में इसकी कोई इमेज है। सोसाइटी में इसने बहुत सारे शत्रु बना रखे हैं क्योंकि ये किसी को आकर्षित नहीं करती, ये किसी को बेवजह दोस्त नहीं बनाती, ये अच्छे इंटेंशंस के लोगों को ही संभाल के रखती है, तो कहाँ से इनके दोस्त बनेंगे, ओके। इनका ऐसा तो नहीं कि वे पदरी पडलं पवित्र झाला, तू भी आ, तू भी आ, तू भी आ, तू भी आ। तो डीएफ की तो भाई फ़ैन फॉलोइंग्स ही नहीं है, ओके। डीएफ अगर सोल पर्पस पे भी लग जाए तो आप देखोगे ना इंस्टाग्राम के ऊपर उनके उतने फॉलोअर्स है, फेसबुक पे तो, तो इंटरेस्टेड ही नहीं है, कोई दोस्त ही नहीं है उसके, ओके। डीएफ अकेला रहना पसंद करती है। और डीएफ को कौन पूछता है, ओके, डीएफ के घर वाले डीएफ को नहीं पूछते। डीएफ को दुनिया में कौन सा इंसान रिस्पेक्ट करता है, कौन सा इंसान बोलता है कि yes she is right, okay. तो अब Divine मैस्कुलिन को जो है शर्म आ रही है कि ये जो है आ, मैं किसको फॉलो कर रहा हूँ, जबकि उन्होंने थर्ड डायमेंशन में ना आपके इस TWIN FLAME रिलेशनशिप को एक्सेप्ट किया होगा, ओके, कुछ लोगों के किया होगा, लेकिन फिर से आपने देखा होगा कि उन्होंने अपना असली चेहरा दिखा दिया। तो इस तरह से तो ना एक्सेप्ट किया, ना एनर्जी दी है, ना टाइम दिया है, कुछ भी तो नहीं दिया है, ओके। फिर भी उनको लगता है कि भाई मैं मैं फंसता जा रहा हूँ, मैं एक ऐसा इंसान था और इसके लिए मैं बहुत ज़्यादा मैं इमोशनल हुआ जा रहा हूँ, जो कि मेरे लिए ठीक नहीं है।
और आज तक मैंने किसी के लिए ऐसा तो फील नहीं किया तो मैं इसके लिए क्यों फील करूँ, और इसकी क्या औकात है, मतलब इसकी औकात ही क्या है, ओके। मतलब इतनी ड्रेन करने वाली एनर्जी मैंने डिटेक्ट किया आज। उसमें वो जो मैंने पहले ही बताया वो ड्रीम चैनलिंग कि Divine मैस्कुलाइन को लगता है कि ये मेरे को टच करेगी, ये मेरे को मिलेगी, या मैं इससे कोई रिश्ता बनाऊंगा तो दुनिया क्या कहेगी, ओके। वो एक तो था सिचुएशन। अब की एनर्जी, आज की फ्रेश एनर्जी बताती हूँ, बहुत इम्पॉर्टेंट है, स्किप मत करना। उसमें मैंने देखा कि अब मेरे लिए थोड़ा सा अलग है, ओके, पर्सनल ड्रीम अलग है। अ, मैंने देखा परभनी जो है वहाँ पे एक जो है मेरे डीएम की शॉप दिख रही है, ओके, जहाँ पे सामान तो नहीं दिख रहा बट सामान है बट दिख नहीं रहा मुझे। वो उसके ऊपर फोकस, कैमरा फोकस नहीं किया ओके ड्रीम में। मैं देख रही हूँ कि मैंने इतना इंतज़ार किया है उस शॉप में कि शायद डीएम मिले, ओके, और शायद डीएम मिले और फिर भी जो है बहुत नाइट को, मतलब दिन भर मैं वेट करती हूँ, रात के जैसे शॉप बंद होने के बाद एक दो घंटे बाद, बारह बजे बाद या एक बजे बाद जो है डीएम वहाँ पे आता है। और मानो कोई ऑफिस में आप किसी लीगल ऑफिस में गए हो या किसी भी चीज़ आपके पेपर्स चेक किए जाए तो कहीं से भी एक मराठी में बोलते हैं ना ओलावा, मायेचा ओलावा या प्यार या कहीं सिंपैथी या कुछ भी आपके लिए कुछ नहीं था, ओके, कुछ नहीं था। वहाँ पे आ, मैंने देखा कि डीएम ने जैसे कोई ऑफिशियल पर्सन की तरह आपकी फ़ाइल चेक की और आपको बताया कि अगर आपको इस शॉप से सामान ख़रीदना है तो आपको जो है वहाँ इस बैंक में जाके पैसे जमा करके उसकी रिसिप्ट ला के देने पड़ेंगी। और वो भी इतनी ड्राई साउंड, और वो गुजराती, क्यों गुजराती लोग जैसे बोलते हैं उस तरह की वो स्टाइल थी बात करने की, और बात में इतना ड्राइनेस कि कोई उसकी आवाज़ को पसंद ही ना करे। मतलब कहीं से भी थोड़ा सा प्यार नहीं हो कि थोड़ा सा भी प्यार नहीं आपके लिए, बिल्कुल भी नहीं। और कहीं से भी आपके लिए कोई सहूलियत नहीं, कहीं से भी आपके लिए कोई फैसिलिटी नहीं। फैसिलिटी का मतलब यहाँ पे मैं ये बोल रही हूँ कि उसमें दिखा रहा है कि ग्राहक बन के जो है डीएफ उसके यहाँ पे गई है, तो एक ग्राहक को भी रिस्पेक्ट होती है, वो भी रिस्पेक्ट आपको नहीं है, ओके। आपको जैसे आप बहुत भूखे हो और आप किसी होटल में जाते हो और आप ऑर्डर देते हो, वो बोलते हैं नहीं नहीं उस लाइन में जाइए, रिसिप्ट फाड़िए, वो एक कूपन देगा, वो लेके मेरे पास आइए। तो आपको थोड़ा टेंशन आ जाता है, फिर आप लाइन देखते हो, यार इतना अच्छा होटल देख के मैंने आया लेकिन यहाँ तो लाइन में खड़ा रहना पड़ेगा। उस तरह से वो बात हो गई कि आपको लगा कि ये तो आपका डीएम है, ये तो इस होटल का ओनर है, और वो आपको बोल रहा है कि जाओ वो लंबी लाइन में खड़े रहो, और उसमें भी आपने जो है बारह बजे तक, बारह बजे के बाद भी दो घंटे तक वेट किया है, ओके, उस शॉप में डीएम का। आपने सोचा ये डीएम की शॉप है।
और आपको बताया जा रहा है कि जाइए वहाँ पे पैसे भरिए और रिसिप्ट लेकर आइए। और आपने सोचा कि ये तो इस लायक भी नहीं है कि मैं कंप्लेन करूँ, और क्योंकि ये इतना बड़ा पोजीशन, इतना बड़ा, जैसे कोई बहुत अमीर इंसान हो या बहुत ही वीआईपी पर्सन हो या पता नहीं कुछ जैसे फ़िल्मों में दिखाते हैं ना कि भाई बहुत ही बड़ा बिजनेसमैन है, पता नहीं क्या चीज़ है, ओके, तो किसी सर्वेंट की औकात नहीं है कि वो उसके सामने कुछ बोले। तो डीएफ को, डीएफ ये चीज़ तो नहीं देखती कि भाई किसकी क्या औकात है, लेकिन डीएफ को लगता है ये इस लायक ही नहीं है कि मैं इसको कुछ बात करूँ। तो डीएफ भी उसी लेवल पे, जिस लेवल पे वो प्रोफेशनली बात कर रहा है ना, उसी लेवल पे डीएफ उसको बोलती है जी ऐसा नहीं, मैं कहीं और से सामान खरीद लूँगी, ओके चलो, ऐसा बोल के डीएफ वहाँ से निकल जाती है। अब डीएफ जो है उसने इतना टाइम इन्वेस्ट कर दिया अपने डीएम के लिए, ओके, उससे मिलने के लिए। अब वो अनजान शहर में है, ओके, रात को उसका रहने का बंदोबस्त नहीं है, जबकि डीएम की वहाँ पे शॉप है, डीएम का घर होगा, पता नहीं, वो तो ये वीआईपी इंसान, उसका तो सब कुछ होगा वहाँ पे। डीएफ बेचारी अकेली, और इतने में क्या होता है कि एक गंदा सा रिश्तेदार, ओके, जो डीएफ के लिए ऑलरेडी मतलब प्लान कर चुका है कि कैसे इसको गड्ढे में डालना है, गंदी सी गंदी हरकत करनी है, ओके, डीएफ को फंसाना है, ओके, डीएफ को ऐसा मरवाना है कि ऐसी मौत किसी ने देखी नहीं हो। तो वो ऐसा सोचने वाला रिश्तेदार वो वहाँ पे देखती है कि डोर खुलता है और वो रिश्तेदार जो है एक होटल में उसने कमरा लिया है जहाँ पे एक सोफ़ा भी है। डीएफ जाके उस सोफ़े पे सो जाती है। डीएफ सोचती है मैं इतनी रात को अकेली कहाँ जाऊँ। फिर वो सोचती है कि यार मैं जिसके पास आई हूँ वो भी कोई ख़तरे से कम नहीं है, ओके, वो भी कोई ख़तरे से कम नहीं है। हो सकता है मैं बाहर सुरक्षित रहूँ और यहाँ गड्ढे में चली जाऊँ, लेकिन डीएफ इतनी ड्रेन हो चुकी होती है, दिन भर अपने डीएम का इंतज़ार करके वो इतना थक गई होती है और वो वहीं पे सो जाती है। बाद में की स्टोरी कुछ <laughs> नहीं दिखाई दी मुझे, लेकिन मतलब ये कहीं ना कहीं इशारा है कि आप जिस पर्सन के ऊपर इन्वेस्ट कर रहे हो अपना मन, अपनी एनर्जी, अपनी शक्ति, पैसा, टाइम, सब कुछ, कहीं वो आपको ऐसे सिचुएशन में ना फंसा दे जहाँ पे जो है बिल्कुल आप दुश्मनों के हाथ में हो। वही टाइम अगर आप खुद के लिए इन्वेस्ट करते, खुद की सिक्योरिटी के लिए इन्वेस्ट करते, आप वहाँ जाके शॉपिंग करते जहाँ आपका फ़ायदा है, ओके, जहाँ पे शायद आपको डिस्काउंट मिल जाता, जहाँ ग्राहक समझ के आपका स्वागत किया जाता, ओके, जहाँ पे जो है <clears throat> आपका पूरा दिन नहीं चला जाता और आप ऐसे सिचुएशन में फंसे हो जहाँ पे पूरी दुनिया में आपका कोई हेल्प करने वाला नहीं है। और आपको हेल्प मिली भी कहाँ से है, जो खुद ही कुल्हाड़ी लेके कसाई बैठा है, उसके यहाँ पे आपने एंटर किया है, वहाँ पे आप लेट गए हो क्योंकि आप इतने ड्रेन हो चुके हो कि आप अपने अंदर अब ताकत ही नहीं है, आप वहाँ पे आराम कर रहे हो कि बस मुझे पता नहीं अब मैं थक गई हूँ, ओके, मेरी हेल्थ ख़राब है, मैं थक गई हूँ, मैं सो रही हूँ।
तो मतलब कहाँ फंस गए आप, किस दिशा में छोड़ा है Divine? आप जिसको Divine रिलेशनशिप समझ के पता नहीं लॉर्ड शिवा का अवतार समझ रहे हो, उसकी रियलिटी देखो, समझो, आंखें खोलो। अगर अभी भी इसके पीछे आप भागते रहोगे तो आप बोलोगे मैम कल का वीडियो आपने बोला बोला था कि don't lose your divine masculine, yes don't lose. इसका मतलब यही है दोस्तों कि Divine एनर्जीज आपने देखा होगा, पार्वती माँ कभी राक्षस से शादी नहीं करती, ओके, वो वेट करती है लेकिन शादी नहीं करती। उस तरह से मत जाइए किसी रिलेशनशिप में, अगर आप स्टार सीड हो, रियल में ट्विन फ्लेम हो, तो कहीं आपका निभने वाला नहीं है, वो एनर्जी आप डाइजेस्ट नहीं कर पाओगे, बीमारियाँ, लॉसेस, पता नहीं क्या क्या आपको भुगतने को मिलेगा। कहीं ना कहीं ये आ, कह सकते हैं कि यस ब्रह्मचारिणी की जर्नी है, यस ये सोल पर्पस की जर्नी है, यहाँ पे खुद का कुछ भी नहीं है, okay, this is only soul purpose. यहाँ पे जान जाए आए, पर्सनल लाइफ का कोई है ही नहीं इश्यू, ओके। दूसरा <laughs> एक चैनलिंग मैंने देखा कि भाई जिस बाइक को बड़ा अच्छा समझा जाता है, वो बाइक को कैसे दिखाया गया पता नहीं, मतलब मानो कोई ऐसा मोबाइल दिख रहा है कि जैसे वो बाइक स्टैंडर्ड है ना, वैसे ये जो है ये मोबाइल स्टैंडर्ड है, इस मोबाइल तक किसी की पहुंच नहीं है, ओके, किसी की पहुंच नहीं है, ये वीआईपी मोबाइल है, यहाँ तक कोई पहुंच नहीं सकता। और सामान्य इंसान जो है इस मोबाइल पे कॉल भी नहीं कर सकता, ओके, सामान्य इंसान मोबाइल पे तो कॉल कर सकता है, लेकिन ये कुछ अलग है, इसका सिम कुछ अलग है या कुछ और टेक्निक लगाया है जो सिर्फ वीआईपीज़ के लिए होता है, ओके, जहाँ पे कॉल करना इम्पॉसिबल चीज़ है। बट लकीली Divine फेमिनिन को कोई ऐसा सिम कार्ड मिल जाता है गॉड की तरफ से, और वो आ, उस सिम कार्ड से जो है कुछ समय के लिए, नॉट फॉर मोर टाइम, कुछ समय के लिए उसको कॉल तो कर देती है, ओके, कॉल कर देती है, बट उनका कुछ बन नहीं पाता, बात नहीं हो पाती है, बट जस्ट पहुंच जाती है एनर्जी की, यस उसने कॉल किया है और डीएम ने रिसीव भी किया है, बट फिर से कुछ ऐसा हो जाता है कि वो डिस्कनेक्ट हो जाता है, अब वो काम नहीं करती चीज़, ओके, उस तरह से वो दिखने लगा। और डीएम उसको मतलब जैसे मानो लिटरली उसके मुंह से ये सुनाई दिया मुझे कीड़े, मतलब वो आपको इस लेवल पे आ, समझता है कि ये कीड़े मेरे पीछे पड़े हैं, ओके, इस तरह से। तो डीएफ के फैमिली मेम्बर्स हो सकता है उसका भाई हो या कोई भी हो, वो बोलते हैं कि क्यों तुमने अपनी इंसल्ट कराने की बहुत पड़ी थी क्या, देखो उसने तुम्हारे लिए क्या कहा है, तुमको कीड़े बोला है <laughs> ये कीड़े मेरे पीछे पड़े हैं, इस तरह से, ओके। मतलब यार आप क्या सोच रहे हो, आप एक Divine जर्नी समझ रहे हो, क्या उसकी औकात है इस समय?
वो क्या समझता है आपको, ओके? खुश रहो अपनी दुनिया में, अगर वो इस अवेयरनेस में नहीं है तो उसको इतना ऊपर गणपति बाप्पा मत चढ़ाओ, जल्दी ही समझ में आ जाएगा कि इतना बड़ा मूर्ति है कि दस दिन बाद, दस दिन तक ही झेल पाओगे, उसके बाद पानी में विसर्जित करना ही पड़ेगा, ना घर में रखने के लिए जगह है, ना सर पे उसका बोझ बर्दाश्त हो रहा है, ओके? तो विसर्जन ही करना पड़ेगा। तो उसके लिए वो गणपति बाप्पा है भाई, लेकिन हमारे लिए इंसान है, भगवान को कब तक घर में रख पाएगा, ओके? तो विसर्जित कर दो ऐसे Divine मैस्कुलिन को, दिल से निकाल डालो और जर्नी फिर भी चलती रहेगी। जर्नी में तो कुछ उतार चढ़ाव आते रहेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं ये ट्रांसफॉर्मेशन जो इतना स्लो और इतना लंबा दिखाया जा रहा है, वो आपको बता रहा है कि भाई ये जन्मों का ट्रांसफॉर्मेशन है, ओके? ये कोई एक दो दिन का ट्रांसफॉर्मेशन नहीं है। इस Divine मैस्कुलिन का ट्रांसफॉर्मेशन होगा तो वो एनर्जी जब आसपास फैलेगी तो वो कई सारे ह्यूमंस जो है, जो मेल है, उनको भी प्रभावित करेगी, ओके? उनको भी ये एनर्जी प्रभावित करेगी। तो जाहिर सी बात है उनका भी ट्रांसफॉर्मेशन हो सकता है। तो जड़ से किसी बीमारी को या कह सकते हैं कि कोई ऐसा खेत है जहाँ पे पत्थर ही पत्थर है, मिट्टी है ही नहीं है, और जहाँ पे ऐसे विषालु विषारी पौधे हैं, तो वहाँ पे कहाँ से आप गेहूँ की फसल उगा पाओगे? तो सबसे पहले तो वो पत्थर निकलने आवश्यक है। तो बहुत ही मतलब ट्रांसफॉर्मेशन से इस Divine मैस्कुलिन को गुजरना पड़ेगा। अगर इसके लिए आप अवेलेबल हो, इसके मतलब आपके पास ना सेल्फ रिस्पेक्ट है, ना आपके पास सेल्फ लव है, मतलब आप को, क्योंकि इसको पता है कि मैं इसको छोड़ूंगा नहीं और ये भी कहीं ना कहीं मुझे छोड़ेगी नहीं, तो जो है ये जर्नी चलती ही रहेगी और मैं ऐसे ही इसको ऐसे ही औकात में रखूँगा, मैं मैं कभी इसको रिस्पेक्ट नहीं करूँगा, क्योंकि मेरा स्वभाव ही नहीं है कि मैं ऐसे किसी चीज़ के पीछे भागूँ, ओके? तो मैं इस तरह ही ये चलेगा। और तो आप सोचिए, क्या आप इस तरह से ही चलना पसंद करोगे? क्या आपको इस लेवल तक कोई डिसरिस्पेक्ट करे, या अगर कोई चाहता है कि मैंने देखा कि भाई यहाँ पे जो है Divine मैस्कुलिन के तो इतने शॉप है, अब तो वो मतलब इतनी ग्रोथ करना चाहता है कि वो चाहता है कि हर शहर में उसके कई सारे शॉप्स हो, कि मतलब इतना बिजनेस उसका फैले। अगर वो उस चीज़ के पीछे भाग रहा है तो उसको उसके लेसन लेने दो, लेसन्स लेने दो, उसको भागने दो, उसको कंप्लीट करने दो विश, ओके? उसका अगर वही पर्पस है कि उसको बहुत बड़ा एम्परर बनना है तो बनने दो उसको, ओके? उसकी शक्ति बनने की कोई ज़रूरत नहीं है। अपना जो वोट है वहाँ से निकाल लो, उसको दिखा दो उसकी भी क्या औकात है, ओके? तो ये Divine मैस्कुलिन आपके सिवा ना कुछ था, ना कुछ है, ना कुछ रहेगा। ये रियलिटी अब तक तो Divine फेमिनिन्स जान चुकी है, अब तक ये Divine मैस्कुलिन भी जान चुका है, लेकिन इसकी जो कहते हैं ना कि कुत्ते की पूंछ को बारह साल तक भी अगर नली में रखो तो सीधी नहीं होती। तो उस तरह से ये है, इसका ट्रांसफॉर्मेशन इतना भी सीधा नहीं है। अगर कहीं से आपका रियूनियन हो रहा है और आप समझते हो कि ये फाइनल रियूनियन है, अब तो कोई झटका नहीं मिलेगा, तो नहीं भाई, अभी भी बहुत सारे झटके बाकी है, इसका ट्रांसफॉर्मेशन इतना सीधा नहीं है। ओके, तो अपने इनर वर्क में बने रहे, अपने आप को इतना बड़ा कीजिए कि ये खुद को छोटा समझे सीरियसली। अब आप जो है सेल्फ फोकस हो जाइए अपने काम पे, अपने सोल पर्पसेस पे, अपने मनी ग्रोथ पे, सारी चीज़ों पे, अपनी पर्सनालिटी पे इतना फोकस हो जाइए कि इसको लगे कि एक दिन कि मेरी औकात कुछ नहीं है। ओके, मुझे ऐसा लगता है डीएफ को भगवान ने भी डीएफ का साथ देना चाहिए और डीएफ को इतना बड़ा ज़रूर बनना चाहिए ताकि उसको समझ में आए कि तू कितना दौड़ेगा। ओके, तू कितना दौड़ेगा, तू मतलब एक <clears throat> चींटी कितना भी फास्ट दौड़े और हाथी दौड़ने लग जाए तो वो क्या, किस उसकी क्या औकात है। ओके, तो इस तरह से आप दिखा दो कि भाई तुम, तो मैं शायद गलत बीज आपके मन में डाल रही हूँ ऐसा लग रहा है मुझे। यहाँ बात पैसों से रिलेटेड नहीं है, आप भी उसकी तरह बिल्कुल पैसा ही सब कुछ बना के मत चलिए। आप अपने इनर वर्क पे फोकस कीजिए, आपकी वाइब्रेशन इतनी हाई होनी चाहिए। और जबकि आप इस रियलिटी को जान चुके हो कि ये पैसा, प्रॉपर्टी यहाँ की चीज़ है, साथ में कुछ नहीं आने वाला, लेकिन ये इस Divine मैस्कुलिन को नहीं समझने वाला है जब तक इसके लाइफ लेसन्स कंप्लीट नहीं होते, जब को जब तक इसको चप्पल, हंटर और और भी कुछ गंदी गंदी चीज़ें होगी तब तक इसको मारा नहीं जाएगा, उल्टा लटकाया नहीं जाएगा, नीचे से मिर्ची का धुआँ नहीं दिया जाएगा, ओके, इसका पिछवाड़ा लाल नहीं होगा समाज की तरफ से, सोसाइटी की तरफ से, कार्मिक की तरफ से, तब तक इसको समझ में नहीं आएगा कि डीएफ एनर्जी क्या है। ओके, उसकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। और स्पेशली वो स्पिरिचुअल जर्नी में है तो अपने पार्टनर की रिस्पेक्ट करना आवश्यक है। अगर वो अपने पार्टनर को डिसरिस्पेक्ट करता है स्पिरिचुअल जर्नी में, वो खुद को डिसरिस्पेक्ट करता है, उसको समझ में ही नहीं आ रहा। ओके, उसको वो चीज़ समझ में नहीं आ रहा और उसको लग रहा है कि इसको रिस्पेक्ट करना मतलब मेरा डिसरिस्पेक्ट है, जबकि रियलिटी ये है कि तू उसका रिस्पेक्ट करेगा तो तेरा खुद का रिस्पेक्ट है, क्योंकि वो तेरी खुद की सोल है। बट ये अवेयरनेस उसके अंदर नहीं है, क्योंकि इस इंसान को शायद बचपन से ये कोई चाइल्डहुड इश्यू है इनका कि इनको बचपन से लगता है कि मुझे एक एम्परर होना चाहिए। स्पेशली मैं अगर पर्सनली अपने डीएम के बारे में बोलूँ तो उनकी कम्युनिटी जो है ज़ीरो से हीरो तक का सफ़र ऐसा बोलते हैं ना, उस तरह से मैंने उस कास्ट के बारे में या समाज के बारे में सुना है कि एक होता है ना कि आप बड़े जायदाद वाले हो तो वो इंसान कभी हाथ पैर नहीं मारता, उसको लगता है मेरे पास इतनी प्रॉपर्टी पड़ी हुई है, मेरी लाइफ तो आराम से कट जाएगी, घर में गाय है, भैंस है, दूध देती है और घर का खाना आता है और मैं जो हूँ आराम से मेरा चल जाएगा। लेकिन जिसके पास कुछ भी नहीं है, ओके, उसकी उसको अपनी इज्जत बचानी है, ओके। अब बात ये हो गई कि उस टाइम पे उन लोगों ने अपनी इज्जत बचा ली, लेकिन अब ये हो गया कि कौन कितना बड़ा होगा, कौन कितना एम्परर होगा। मतलब वो आ, कह सकते हैं ना, वो एनर्जी इस तरह से इनके अंदर इंड्यूस हो चुकी है कि उनको वो रुकने का नाम नहीं दे रही, क्योंकि पीढ़ियाँ न पीढ़ियाँ ये चल रहा है <laughs> ड्रामा, ऐसा लगता है मुझे। और वो एनर्जी अब इनके अंदर आसपास के माहौल, इनके कम्युनिटी से जुड़े हुए लोग, तो उनको ये है कि भाई मुझे बहुत बड़ा बनना है, मुझे बहुत पैसा कमाना है, मेरे तो बहुत ही मतलब, और अगर ऐसा किसी को बनना है तो उसको इमोशनल नहीं होना चाहिए। जैसे आपने सोचा होगा ना, तो वैलेंटाइन डे की स्टोरी है कि एक राजा ने कहा था कि प्यार व्यार कुछ नहीं करना, युद्ध पे अगर जाना है तो वहाँ पे इमोशनल होके अगर आप जाओगे तो हार जाओगे। तो स्त्रियों को इम्पोर्टेंस नहीं देना है, स्त्रियों को बिल्कुल नीचे उतार के रखना है, उनको एक जगह पे रखना है। अगर प्यार में पड़ के आप युद्ध पे जाओगे तो वहाँ पे आप आपका मन नहीं लगेगा। इसलिए क्रूर बनना, औरतों के प्रति क्रूर बनना, ट्रेनिंग दिया गया सिपाहियों को कि भाई औरत कोई चीज़ नहीं है, बस वो उतने के लिए ही है। और इस तरह से ये कहीं ना कहीं मेंटालिटी Divine मैस्कुलिन में दिख रही है, ओके। फिर वैलेंटाइन डे आए, उन्होंने प्यार का इम्पोर्टेंस बताया, तो वैलेंटाइन जो थे उनको फांसी दिया गया। तो इस तरह से <clears throat> वो कहानी है। तो इस तरह की आपके Divine मैस्कुलिन की मेंटालिटी है कि अगर मुझे एक बड़ा एम्परर बनना है तो मुझे इस चीज़ों में नहीं फंसना है, ओके। मुझे प्यार व्यार इमोशन सोसाइटी के अगेंस्ट नहीं जाना है, मुझे अपने बिजनेस के सिवा कुछ और नहीं सोचना है, ओके ना। I have to be big businessman और सोसाइटी में मुझे ऐसी इमेज बनानी है कि मेरे बिजनेस तो बस सब कुछ है, मैं तो बहुत बड़ा एम्पेरर हूँ और ऐसा ही नाम कमा के मुझे चले जाना है। और ये डीएफ ये जो है हिडन रहनी चाहिए, ये किसी के सामने नहीं आनी चाहिए और दुनिया के तो सामने है, जाने ही तो मैं अपने अंदर से ही इसको छुपा दूंगा, निकाल दूंगा, इसको बता <laughs> दूंगा कि तुम कुछ भी नहीं हो, ओके, इस तरह से। और डीएफ फंस गई है, उसमें बिल्कुल दिखाया गया है कि डीएफ जैसे बीच मझधार में आधी नाइट को फंस गई है, उस बेसहारा हो गई है। तो आप सोचो कि आप जिस इंसान के ऊपर एनर्जी इन्वेस्ट कर रहे हो, माना कि स्पिरिचुअल जर्नी है, बट इसका रिजल्ट अगर ये मिलेगा आधी रात को कहीं जाके फंस जाओगे आप, क्योंकि ये इंसान तो कभी आपका साथ देने वाला नहीं है। ये ये तो सोसाइटी के बारे में सोचेगा, खुद के बारे में सोचेगा, खुद के बिजनेस के बारे में सोचेगा, ना ये डीएफ के मन के बारे में सोचेगा, ना ये डीएफ की सिक्योरिटी के बारे में सोचेगा, ना ये डीएफ मतलब कुछ भी ये डीएफ के लिए सोचने वाला ही नहीं है। तो फ़िलहाल के लिए तो यही एनर्जी है, आगे कोई ट्रांसफॉर्मेशन होगा तो मैं ज़रूर आपको बताऊंगी, बट फ़िलहाल Divine मैस्कुलिन के लिए ये जो एनर्जी है इसको आप इग्नोर मत कीजिए। अगर आपके रियूनियन सिचुएशंस चल रहे हैं और आप समझते हो कि ये तो बस परमानेंट है, मैं तो बस गंगा नहा लिया, मेरा तो रियूनियन हो गया, अब हम साथ साथ है, पता नहीं और क्या क्या, तो बी अवेयर ओके। तो अपना इनर वर्क कीजिए, रेकी से अच्छा इनर वर्क नहीं है कोई। तो एक डेविल एनर्जी होगी जो रेकी के अगेंस्ट बोलेगी, क्यों? क्योंकि दुनिया में बहुत सारे लोग रेकी सीख चुके हैं और किसी को पछतावा नहीं है ओके, किसी को पछतावा नहीं कि रेकी क्यों सीखी। तो मैं एक रेकी ग्रैंड मास्टर हूँ, आपकी ज़रूर मदद कर सकती हूँ। रेकी से बेस्ट कंफर्मेशन होता है ट्विन फ्लेम्स का, क्योंकि दुनिया में सिर्फ ट्विन फ्लेम और स्टार सीड है जिनके सेवन चक्र एक्टिवेट होते हैं। और रेकी में आपको फिजिकल लेवल पे महसूस होगा, अगर आपके चक्र एक्टिवेट सच में है तो आपको वो फिजिकल लेवल पे महसूस होगा, आप उन चक्रों को घूमते हुए महसूस करोगे और आपकी है जो है काफ़ी ग्रोथ होगी। तो आपके अगर सेवन चक्र घूमते हो आप महसूस करोगे तो सबसे पहले तो ये कंफर्मेशन होगा कि यस आप एक ट्विन फ्लेम हो या एक स्टार सीड हो ओके। ये सबसे पहला कंफर्मेशन है। तो किसी टैरो रीडर के पास आप जाओगे तो आप बहक जाओगे ओके। मुझे बिल्कुल भी ये पसंद नहीं है कि कोई टैरो से बताए कि यस तुम ट्विन फ्लेम हो या नहीं, ये बहुत ही गलत चीज़ है ओके। मेरा एक वीडियो है उसको ज़रूर देखिए ओके, कुछ भी हो उसको जाके एक बार ज़रूर देखिए। The ultimate sign of twin flame journey, ऐसा गूगल पे यूट्यूब पे डालोगे आप तो वीडियो आपके सामने आ जाएगा। उसमें मैंने बताया है कि क्या क्या साइन और क्या सिम्टम्स होते हैं ट्विन फ्लेम्स के। तो reiki, crystal reiki, pranic healing, Vidyashaktipat, prosperity attunement, Aakashik record, horoscope reading okay, tarot card reading, ये सब मैं करती हूँ। और मेरा डेली इनर वर्क का meditation बहुत ही मिराकुलस है, उसको ट्राई कीजिए। महाकाली कवच, अगर ब्लैक मैजिक से परेशान है तो महाकाली कवच ज़रूर ख़रीदेगा। और दोस्तों मैं every day free subconscious healing ले रही हूँ अलग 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 सब्जेक्ट पे। आप कमेंट बॉक्स में बताइए आपको किस सब्जेक्ट पे चाहिए, और एकदम फ्री है, आप उसको अटेंड कर सकते हैं। आप आ, मेरे व्हाट्सएप नंबर जो है मेरा, उसके ऊपर आप मुझे कांटेक्ट कीजिए, मैं आपको लिंक भेजती हूँ, उसको ज्वाइन कर लीजिए। अगर कोई भी Crystal ब्रेसलेट आपको ख़रीदना है तो ज़रूर कांटेक्ट कीजिए ओके। midbrain activation का music भी मेरे पास अवेलेबल है। Thank you so much.